साथ स्रीकाल जी पीवी सी टीवी देख रहे सारे ही दर्शकांदा मैं सिस्तंदर सिंग बहुत-बहुत सवागत करना जी ते प्रोग्राम लेकर आसी हाज रहो गए हैं तो अडिक चैरी बेच जुबेर रशीद पाजी नाल इस प्रोग्राम बेच आज बहुत ही जड़ा करते हैं साथिगाल पाजी असलाम साथिए काल आं थांक यू सच्विंदर पाजी आज पीवी सी चैनल ते बुनाने दा जी और तुस्हां प्रग्राम दे शुरूत खुद ही कह दिता कि आज इक बड़ा ही जड़ा आपकमिंग वीजा आ रहा जी ठीका कुछ लोगा नूप प्रफेशनल वीजा स्कीम तो सब तो पहले सी आपने सारे इंडियन नागरिक जड़े इंडिया बैठें उननों एक चिनवती इंविटेशन दे ले हैं कि अगर तुसी इस वीजा स्कीम इच अप्लाई करना चूंदे हो ओकेडिया शर्तन जिज़े तुरू तुसी अप्ला आप इस प्रग्राम में अपां इस मुदेते का मिचर्चा करांगे इंडिया यंग प्रफेशनल वीजा जड़ा आया कोई नमा आया कोई रूल जुके दी जरी गवर्मेंट ने कड़े आया सो ओधे बारे आपां सारी जान करी आपां जुवेद राशीत पाजी कोड़ों ल जो ओधे वास्ते है सही है जा गलत है आपां इना नरकार जी जी बाडी जड़ा इंडिया यंग पर्फेशनल स्कीम वीजा आगा जी केड़े लोकी अप्लाइब कर सकते जी अबस्ती एज वीजा सेरकारां ने खोलिया इंडिया इंडियन देशास ते एथोड़ा नवा वी और जड़ी यूके सरकार ने और किडियां शर्ता रखियां जिजिए तैस इसे एक खास गिंती विच लोकी आ सकते जिए तो में तो नो दसना चुलदा ठीका सब तो पहरे और लोगी इस वेज़े अस्ते एलिजिबल लगे पहली गाल ओ इंडियन नागरिक होंन जिए इंडि हैं ऑठ्वाitel तो तीस साल दे डिमयान उन्हाड वी इसां चैनल गर्पिर जिक्ता हैं फैर्णा गर्फां ठीक पिशेदे में स्रता रखियां यानि के फिर ती एन अधिए इनोर अपलाई के लििक प्रश्त हैं के यह बहद्म कर न नão है accounted as a saving human ठीका यह ते आपने पहले तेन शर्ता पूजियां करने ही करने हैं तुसाने के करना जारी कहले जिस बंदे को ते तीन चीजां होन कियां ओ अठाई फैबरी तो लेके दो मार्च तक अपलाई कर सकता कि जो अपलाई करेगा होम आफिस अपनी व कि मिल डवब साइट मोर्फ दो की जी उस एम अपलाई करना यह उसे अंदर कीग की लिए एमिल दे अंदर को जाज में था होगिए तुसा अप्राना डेट बर्थ इमेल अड्रेस अपने पासबोर्ड दी पासबोर्ड दी स्कैन पिक्चर जी और ना लिख छोटा जा कवरिंग लेटर एमेल देंदर लिखके आपने अप्लाई कर देना इना सारीयं चीज़ाने अप्लाई करके तुसा छाड़ देना फिर सरका और होम आफिस एक लोट्री दे सिस्टम जिन्हों बैलट सिस्टम केंदें ठीक है उद दे थरू चोवी सो बंदे चोन लोगी ठीक है 2400 मतलब कहना था कि जदो अपना अपलाई करना फिर सारे कर सागदे जड़ा मार जी जड़े जड़े बंदे विच जड़े चोनने होनान तो भी एड़ का लो 18 तो 30 साल उमर हो वे ग्राज्यूएट डिग्री हो वे बैस्लेस लेवल दी नोमली हो वे ठीक है 25 तो 30 साल उमर होगी इंडियन नागरिक होन और 2035 अचांट इच होन ठीक है एच चार चीजां पूरियां करनियां ठीक है उनने अठाई तो दो तारीक द नेक्स वीक बंडी तूजदे बंडी या अपलाई कर सकते हो जिए ओम आफ़ेद आपड़ा सिस्टम को लुगा ठीक है और दो मार तक होगी या और इंडियन टाइम हाव पास्टू टाइम अगजे ताइम होगा इस शुरू होगी और दो मार्ज तीक टाइम बंड़ जाओ लुगी तीक है और अपलाई इस एमेल दे करना चोवी केंटे दाटा है मैं जस्तर ज्यादा बंड़ा जो भी बंड़ा अठाई फैबरी तो लेके ने अठाई फार भी तो दो मार्च अटाली केंटे बन जाए ठीक है जी ते एच्वाने अपलाई कर सकते हो अगर तुसी य जड़े बेच जड़े अपने जितना के ओंदी ना आइलर्स बगारा जांकोशिद ना कोई वेरी गुड़ क्वेस्टेन पाजी इस वीजा दी कही ब्यूटी अगिया ना इस इस आइल चाहिए ना शी स्पॉंसर चाहिदा आशाई जी और असी अगराम जे नारनल होरी जाल बात कर दें जाओंगे इस वीजे तुसी खुला काम करो स्टडी करो जी बिजनस भी कर सकते हो कुछ बिजनस दी शर्ता है लेकिन तुसी बिजनस कर सकते हो कंपनी बढ़ा सकते हो जी और दो साल दा वीजा अच्छा पहला वीजा दो दो साल दा मिलना एकी वार मिलना वान विज़ा होनदा ये दो साल दा विज़ा गा दो साल दा विज़ा से जिस तरह आप अंगाल की थी कि ज़ड़े जदो आप एक बंदा जड़ा आ जानदा फैमली विट्टा हूं वह अपनी फैमली भी में का सकता है से विज़े बैच जा कि एदी इस इदि वाइफ आ सकती या हां जी ठीक है इसी बच्चे अलाओ नहीं जरे ठाना तो काट होना ठीक है यानि के जिस में बंदे ने अपलाई करना जो चार शर्ता पूरियां कर दा जी ओ आ सकता थे उदी वाइफ अपलाई कर सकती बाच्चों सेपरेटी उज़े नाल पहले थे उस बैलेटी तुसान द है थी नासलेक्ट हो गया घृफए बच्चे जिस्टे शोटे होन गे जिदे दो थी साल जा चार साल जा पंस साल ठाना उंड बच्चे लाओ नहीं इस वीज़ेज कि तुसी नहीं है क्योंकि इस वीज़ेज भाजि मक्सलिया या कि तुसी यूकेच आके इस से लुए प्रेदिकेशन लाके बला सकते हो जी क्यूंकि षैटलमेंट वीजा नहीं है किसि इसी इंडिया तो इते युके दी कंट्री चाहो इसे ता कंको बढ़ो या बिजनस करो इते नहीं आई किसी जी बेस्थित ब्लगाद का नहीं है कि दो साने वर्क पर मत तुम बाद एथी की कि यह पाजी चंगा सवाल की था कि अगर तुसी दो साल आसते हैं इंडिया यंग प्रफेशनल वीजा स्कीम ते आंदे हो जिए उस तो बात अगर तुसानों कोई और वीजा कैटे करी स्विच करना तुसी कार सकते हो आके स्टूडंट वीजा जा कुछ इसे स्टूडंट वीज खुद दो साल आसते हैं लेकिन अगर तुसी इस वीजा नो स्विच करना चौन दे हो येस तुसी कर सकते हो जिए इस वीजे दे के चंगी गाल लगिया जी बिलकुल जी जिस तरह जो बेर साब ने दस्या के और वास्ते बहुत वज़िया एक एक एगड़ा रस्ता आया पर लिम्टड है कोश आप वापनी किसमत आपके किसमत आप इस वीजे वेच आपनी करिए इस फाइल नो जमाते जिडी जिसमत होया था जरूर आइधिंग 2400 दस्याजी तुसी 2400 बंदा साबना तो चौना ना जी 2400 बंदा सरकार ने चौना जी जितने वी जितने वीज़िकन् एक रेंडम ली बैलिट सिस्टम दे थ्रू चोड़नें ते तकरीबन चोभी सो बंदे इना इस साल आसे चोड़नें ठीक है और जो नाल इसे अच्छी चीज भी अगिया इसी होम आफ दी फीसां भी इतनी ज्यादा नहीं आगिया तू फिफ्टी नाइन पॉंड इमिग्रेश चाओ इस वेरी सिंपल अगर लोगा नू नहीं पता लगदा ते किसी भी जड़े क्वालिफाइड बंदेन जिसी थाड़े को लुई आसकते जा कोई भी होवे उधे थे थुरू भी अप्लाई कर सकते हो जी जस्ट स्कीम इंडिया वास्ते जी ए स्कीम इंडिया वास्ते ज जी बिल्कुल ॡप सो जो जीना नों भी जिरे भी इस्केटा करी वेचे खो और यह सो चार चार्ट यह पोरी हैं कर दिया यह लिए एब बेजा ठाई मार्च तों लेके डर दो मार्चनों सकीम के बंद हो जानी है शो देRIA चल्ड़ाइए कर सकतेरे बिल्कों सवा ख राख कि जस तो teach का मज़तों काम का मिज़त Nithearted काम कर दें एक कंपपठी काम कर देँ तप पिसीं ले सकते हैं आकचे जी पजी अगर तुसी इस इस स्कीम दे अवाले दना गाल कर दे हो या इन जनर गाल का रहे हो अगर कोई भी बंदा जड़ा लैटस वे स्टूड़न्ट वीदिये ते आया जिए अगर उन्नों वर्क पर्मेट स्विच करोना तो कोई भी कंपनी जिस को होम आफ़ीदा स्पॉंसर लाइसंस अगा उस बं कि समयधारी नहीं होगी क्योंकि दो साली स्पॉंसरिशिप दी लोड नहीं होगी जी दो साल तब पहला बंदा आके काम कर सकता नहीं बैच्छा बिलकुल कि हर कोई अपने सुपने लेक्यों दा इस मौलक बैच्छा कि आसी यूक के चलने यां दो साल बाद आसी जड़ी स्विच करना कोई नहीं स्पॉंसर लाइसंस होगे जिसको होम आफिजा लाइसंस होगे और इस पॉंसर कर सकता दो साल तो पहले भी कंपनी कर सकती है अगर रचावे ठीक है लेकिन फाइदा आई है कि तुसी दो सारी इसी थोड़े चार पैसे कमाओ थोड़े एक्स्पिरि चाहूं किसी स्किल बड़ी डेस्परेटली किसी बिजन सुचाहिए दिया उसे कोई पबंदी या रकावड नहीं अगिया जी बिलकुल प्रॉब्लम है जबिर साथ जिदों के स्टूडेंट जिदों के स्टूडेंट जिदों इस वीजे नहीं थे आजा देना फिर पर जी कम नहीं मिल दा या थोड़ा टैम उन्हानों फिर वो जड़िया पेसलिपां वगेरा जहां अपना काम किता दखोना पहूँगा या नहीं दखोना पहूँगा कि किस तबारे अकर तुसी गाल का रहे हो किसी भी स्टूडेंट ने स्विच करना किसी इंप्लॉयर को जा अपलायर को करोना जहां फिर वीजा के बदाओना दो साल दा तो अननू मिल नहीं मिलना उस्तुम बाद जदो नहीं वीजा जड़ा इह बदाओना उस्तुम बाद उन्हानों इसे जिदे कम प्रॉपर मिलदा रवे सो ठीक है जह सम टायमर कम दे हलात दे वेचे एदर उ परमेट जीनि स्किल वर्क हुज़ के जाना अगर इंपलाएर के काम हगा तो भी सी इंपलाएर उन्हों कटो कर उन्टाली के एंटे होंदे स्किल वर्क हुज़ के देड़ने पहने हैं अगर काम नहीं है फ़र्द को भीजनस बांद हो जाना तक नून दे नियम दे मताबिक अ मेरा बिजनस खतम हो गया मैं मजीद स्पॉंसर नहीं कर सकता असूल तो हटके कोई बंदा कोई होर काम कर दा पेस्टिपां बढ़ां दा या कागजां दे चुलां दा ते ओ कानून ते जाज़त नहीं दें दे लेकिन कोई करना चावे ते ओ जी आपनी मर्जिया गिया ते कान असी तरह दे जाब उसी स्केटेगरी दे जाब लर्स से हाल्थ केर वरकर वीज़े दे गाल करिये अगर कोई केर हो मिच यह हाल्थ केर दी थांदे जाब कर दा वीक एंटे कि जो होर इंपलियर को भी कम कर सकता और होम आफिच जी दसने लोड नहीं हो दिया जिनो अडिशन के डोंकी ला के भी लोग का इंदे ने नो शूढ की लाए के बंदा जैड़ा कर सकता स्विच कि सी बर ज कर सकते हां चाँन फोईघान दूसर कर देसर बढ़ा एक क्लियर रिसूल एमिघरेशन दा एंड़े बन दा च ही यह ऑurgic दंकी दा वर्ड यूज कर देयां घर कानूनी तरी किनल यह इंग्लिश चैनल क्रॉस करके या लारियों दे पिछे जिन्यू क्लैंडेस्टन के चुपके होंदे और किसी भी जिडी पॉइंट बेस्ट इमिग्रेशन इसुच नहीं कर सकते पॉइंट बेस्था मतब इसी को कोई होड़ वीजा इनसानी राइट सी बेस्ट से अपलाई कर सकता जिसे अक्सर तो सुने आएगा कि जो तो ऐए इलिगल बंदे कोई बच्चा हो जांदा किसी दूजी कोड़ी नाल उससे मिल जांदा या ओ इलिगल बंदा जिन्नों कोई एजी बिमारी या कोई मरस कि या कि उस बगार उस इलिगल बंदें दे बगार ओ बंदा जिन्दा नहीं रह सकता इन्हों से हुमर राइट दे वीजे या कंपैशिनेट ग्राउंड्स कहन दियां जिन्हों कानूनी जुबान इंगाल किती जावे ते 276 दारा हों दिया पराग्राफ होंदा उस ही बेस स इक्षिन देता है वीजा मिले वो इक डिफरंट गाला लेकिन गाले कि जिस बंदे नूं असाइलम मिल गई या हुमन राइट देता है वीजा मिल गया वर्क परमन यस्टेडी वीजे कों जाओगा ओ तो वैसे भी कम कर सकता जी बलकुल नहीं पहला आके उन्हों हमन नहीं हागी और पासे वीजा उन्हों कारना दी स्वेचा हां जी कोई रोड़ नहीं है अल्लास उदे सरकम्टांसिस चेंज हों चेंज हो जाना की जी बिलकुल जिसरा युक्रेन दी वार चाल रिया हां जी इननू हकूमत ने एक खास स्कीम देत इते वीजे दिते काल युक पाजी ने दस्या के जिड़ा नॉर्मल डॉंकी लाके आओने जांको किसे भी बीजा केटागरी वेच नहीं बन दाएते हो दा तो वेलकुल नहीं कर सकता किसे भी इन इन दा लौवा तो जो बेर साब एक कफूर का लिया साथ साल अला जिड़ा केस आजी उदे वारे बारे पुछ रहे हो स्टेट लेंस दे दुवारे स्टेट लेस दा पर चलो आपनों हो पता लागया ना मैं आए जिड़े कोई भी कोई भी कोई भी कोई भी बच्चे कानून नवाई केंदा जिन्हों फैमिली एंड प्राइविट अपेंडिक्स केंदे हैं कोई बच्चा को उस बेस सिद्धा पका होगा एक नवा कानून जुलाई दोजार बाइच आया उस तो पहले टाइस साला वीजा मिल्दा सी उस बच्चे नू ठीक है लेकिन हो इक की कानून कर दीता ठीक है जिसी इवन स्टेट लैस वारे नहीं हुई ऑई कैंदन के उस बैस सी नहीं जान ठीक है क्योंकि आपने बहुत सारी चीजां प्रूफ करनी पहन दिया क्योंकि जिन्हां लोके नहीं लाए असांते नहीं सुना के जून दोजार बाई तो बात किसी था पंच साल दी बेस थे स्टेट लैसी बेस ते लगया हुए खासकर इंडिये नागरी कास्ते ते हों सार पूरे करने तो बात बच्चे नू इंडाफिनेट लीव टू रिमेन मिलोगी एक साल बात बच्चा फिर ब्रिटिश पास्पोर्ट ले सकता जी बेलकुल सो जड़े जड़े बच्चे आज पैला हों देने ने अपने पेरें स्कूल बीजाया जड़े उना वास्ते की टाइ पासबोर्ट मिलना है यह फी कदो मिल सकता है नहीं पाजी रूल डिपेंड़े के पेरेंट्स स्टेटस की अगा पेरेंट्स दा स्टेटस से ही सेवन अपना गिए अगर पेरेंट्स टाइटाइट साल वीजे ते आगे बच्चा नवा पैदा आया ते बच्चे नूँ पासब्स जिनना बच्चा यूकेज पैदा होया हुए ठीक है और पेरेंट्नों दूरान इंडैफिनेट्स मिल दावे ते बच्चा भी पका होगा ठीक है यह पॉइंट्स समझे थोड़ा दा अगर फार्स को मेरे को टाइस साल ना वीजा थी का ठीक है और मेरी तीसरी एक् बच्चा भी साथ साल पूरे करूगा अगर मेरे तो पहले बच्चे ने साथ साल पूरे कर देते मेरे दस साल तो पहले बच्चे ने साथ साल पूरे कर देते बच्चा भी बच्चा होगा ठीक है और मेरे दस साल तो बाद बच्चे ने साथ साल पूरे नहीं की थे और मैं द जो लिया गा है जिस तरीक नार के बच्चे हाँ जड़ा मां पर बजा जड़ा पहला हो जान देख बच जा ₹ट भी जा जा ज तर्ड भी जाया ओव इज नहीं रहना उने नाली पका होया उनु आजी ज़दासल पूरे कर ले आंजी उस तुंबात उस यह गर नाली पका होया हाँ जी अगर मापे अनु इंडेफिनल आई एलार या पी यार मिल जाओते जी जी बेलकॉल ये भी काफी दुबदा सवाल से का के जड़े बच्चे पैदा होना बच्चे बाद वेच पैदा होया थे ओ किस तरह उन्हों जड़ा वीजा क्योंकि मापे पहला पके होया देने उन्हाँ जड़े बच्चा या वहले वीजेवेची जाओगा या नहीं पर वकील साफ ने एवी कलीर कर देता है तो बिलकॉल वकील साफ से यह ता अपनिया सारी अगला होगी है पर इंडिया जंग प्रफेशनल थे आप आ आ जाने हैं दवारा बिलकुल पाजी जड़ा आ जिना दी उमर अठारा तो तीसा लगिया और उन्हों खबरदार रहवन जी बिलकुल तुसाने अठाई फैबरी नूँ एंडियन टाइम जम ताबिक टाई बजे तो लेके दो मार्च टाई बजे तक अगर तौन दी उमर अठारा तो तीसा लगी अगर तौन को तुसी और अविस्सी तुसी इंडिया नागरी का गए, that's important, क्योंकि सिर्फ इंडिया नासते है, तुसी इस स्केम इच एमेल दे थरू apply कर सकते हो, email address केड़ा होगा, ओ gov.uk ते home office दे दूगी, ओ normally एक दिन पहले या कुछ कैंटिया पहले home office दें दिया, otherwise लोग पहले apply करना देंदें, तुसी इंडिया नागे, 18-30 साथ दी उमर होगी, तुसी इंडिया दी कोई degree level दे, बराबर कोई qualification लगी, ठीका, और तुसी पच्छी तुसी पहले, तुसी प्लीज जरूर आपड़ी किसमत आजमाई करो, बैलेटिज अगर तुसी ना आ आ गया, तुसी उना 2004 सो खुशनसी बंच रफ करे तुसी हो, तुसी यूगे विच दो साल दे, ऑपन वर्क परमिटते आ सकते हो, और इस दो साला तो बात, या इस तो अंदर, तुसी किसी हो वीजा कैटेगरी विच स्विच भी कर सकते हो, एपाजी बड़ी आज दी ताजा खबर गिया, जी विलक सेवन सेवन फाइफ ते, जड़े भी सुनने वालें, जी और इस खबरतों, इनफॉर्म्ड रवन, जी और बाच चो एना कवन के असा एपरचुनिटी मिस कर देती है, जी तो इस बैस के लिए अपरचुनिटी, एक मौका आगा, जी और असी लोगा नो कवा गई, अब इस असी और तुसी आके इथे उननों ए मौके दो फाइदा जखने दा दजाहर होंगे, बेलकल जी, बेलकल जी, जी जी तरहां वकील साब ने दसे आके, इंडिया यंग परफेशनल वीजा जड़ा है, ओ स्विच करो, दो देन दा टैम हैं, जस्ट अर ताली के इंट दा टैम ह हैं, एक ठाई फारी तो लेके, दो सेकंड मार्च तक, सो बहुत ही ज़्यादा जड़ा है, मौका आपनों मिल रहा है, सो अपां आज दी जड़ी जान करी इस प्रोग्राम जड़ा सेगा, इस प्रोग्राम इस ते इने उत्तिया सेगा, सो होना आपन नेक्स्ट प्रोग्रा कोई गल ने जी के असी ना सारें इंडियन सिटीजन नो कोऊंगे के होम आफ दी फीस टू फिफ्टी नाइन प्लस नाइन फोटी अगिया, ति तुसी ठगे ना जाना, क्योंके जदो जदो कोई स्कीमा ओं दिया, ठगी दी ते बेमानी दी दुकाना में खूल जा दिया, त के साड़ा मकसद एई हा कि आपनी अवाम नो असी प्रोटेक्ट करिये, कि तुसी ठगे ना जाना, टोटल फीस इतनी अगिया, हाँ कोई वकील, कोई कंसोल्टन्ट, कोई एजेंट पैसे लेंगा, आपनी थोड़ी बहुती मनासर फीस से हरको लोगा, फ्रीतिकव नी करेग लेकिन तुसी लखा लखा पौंट, दस थाज भी भी लखना दे बैठना, यह मैं जरूर बिंटी करेगा, आपना मकसद एई है, बलकुल वकील साब दे कैन दे साब ना एहे आ के काल, के जैस तरह नाल ठाग जान तो थे बैठेने, ओ तो अनु कहा दे नहीं, तुसी नहीं पहे तो अनु लगने, इन लगने, यह दा आपनों सारा नु पता है हुंदा, जैस तरीके ना वकील साब ने क्या, के इनी फीस या, वही बाजब हो ते बाकी आपनी जड़ी फीस सलेस्टर को यह भी लेंदा आया, वही वास्त, वही वास्त, ओ सही होवे, सो किसे भी ठाग जान नहीं जाना, तो आप ही वैसे ना ने दस्या के जिस तरह ने इमेल वेचो ओना या, तो उदे उत्ते फाइंड करके तुसी आप ही करो ताम बहुत वोदीया का लिया, तो वकील साब प्रोग्राम दी समापती दवाल आप जा रहे हैं जी, तो फिर आपनेस्ट प्रोग प्रोग्राम बेच असी कोई नमा जड़ा लेके हमांगे, कोई इमिंग्रेशन आपनेट केड़ी भी है, आप हमकील साबनों नेक्स्ट प्रोग्राम बेच लेके हमांगे, तो उत्ता तक लई, प्यारते सतकार परी, साथ सिकाव